पारस छाबड़ा लगातार सुर्खियों में बने हुए हैं अपने शो को लेकर। जी हां, हम बात कर रहे हैं पारस छाबड़ा के स्वयंवर के बारे में। यहां पर आप सभी ने देखा होगा कि किस तरीके से यहां पर टास्क दिए जा रहे हैं, तो वहीं शो में कंटेस्टेंट की एंट्री हो चुकी है और ऐसे में लगातार यहां पर टास्क भी दिए जा रहे हैं। जिस तरीके से आप सभी ने देखा कि बिग बॉस में कंटेस्टेंट आते हैं और उन्हें टास्क भी दिए जाते हैं और सेम उसी की तरह सेट भी वही है और टास्क भी उसी तरीके से दिए जा रहे हैं। देखा जाए तो यहाँ पर पारस छाबड़ा की बॉन्डिंग इन तमाम एक्टर्स के साथ बनती हुई नजर आ रही है, तो वहीं पारस छाबड़ा के शो को लेकर लगातार कई खबरें भी सामने आ रही हैं। अगर बात की जाए पारस की पर्सनल लाइफ के बारे में, तो शो में पारस को लेकर तमाम बातें सामने आई। जी हां, हम बात कर रहे हैं पारस छाबड़ा की एक्स गर्लफ्रेंड आकांक्षा पुरी के बारे में। हाल ही में आकांक्षा पुरी को लेकर एक और बड़ी खबर सामने आई है, जिसे जानने के बाद फैंस काफी हैरान हो जाने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं और आपको बताते हैं इस प्रोग्राम के जरिए कि आखिरकार अब शो में क्या न्यू बदलाव होने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स, पहले कीजिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दबाएं। Hello friends, welcome to our channel next9news और मैं हूं आपकी होस्ट प्रांशी राठौर। बता दें आप सभी को कि हाल ही में आकांक्षा पुरी को लेकर तमाम खबरें सामने आई। आकांक्षा पुरी ने पारस छाबड़ा को लेकर अपने इंटरव्यू में कई बड़े खुलासे किए, तो वहीं शो से जब बाहर आए पारस तो यहाँ पर इन दोनों की ब्रेकअप की खबरें भी सामने आ गई। इसके अलावा पारस बुरी तरीके से भड़कते हुए भी नजर आए लाइव वीडियो में, जब उन्होंने शेयर किया इंस्टाग्राम पर एक वीडियो। फ्रेंड्स, देखा जाए तो आकांक्षा पुरी ने पारस छाबड़ा को लेकर ये भी खुलासे किए कि वो लगातार उन्हें सपोर्ट करती हैं, उनके लिए जो सामान पहुंचाया जाता है वो सब कुछ आकांक्षा के जरिए ही पहुंचाया जाता है। ऐसे में पारस ने भी एक से बढ़कर एक खुलासे कर दिए, लेकिन अब खबरों के बीच में दोनों ही बने हुए हैं और अब ये शो भी इनकी पर्सनल लाइफ के बीच में आता हुआ दिख रहा है। आपको बता दें कि आखिरकार क्या खबर आई है शो को लेकर, देखिए हमारा ये खास प्रोग्राम।
बिग बॉस के बाद पारस छाबड़ा को लेकर तमाम खबरें सामने आई। जी हां, हाल ही में पारस छाबड़ा ने लाइव आकर अपनी एक्स गर्लफ्रेंड आकांक्षा पुरी को लेकर काफ़ी सारी बातें कही। उन्होंने आकांक्षा को काफ़ी बुरा भला भी कहा, तो वहीं अपने रिलेशन को लेकर तमाम बातें यहां पर अपने फैंस के बीच साझा भी की।
आपको ये भी बता दें कि जब पारस छाबड़ा लाइव आए थे तब आकांक्षा पुरी को लेकर तो उन्होंने कहा ही था, साथ ही साथ वो माहिरा शर्मा से भी बात करते हुए देखे गए। यहाँ पर लाइव चैट इन दोनों की सामने आई थी। ऐसे में शो में माहिरा शर्मा और पारस छाबड़ा की दोस्ती किसी से छुपी नहीं है। वहीं अगर बात की जाए पारस छाबड़ा के शो को लेकर, जी हाँ, हम बात कर रहे हैं उनके स्वयंवर के बारे में। पारस छाबड़ा इन दिनों मुझसे शादी करोगे स्वयंवर में नजर आ रहे हैं। यहाँ पर पारस का स्वयंवर चल रहा है, तो वहीं पारस छाबड़ा के शो को लेकर एक बड़ी खबर भी सामने आ गई है। हालांकि ये तो आप सभी जानते ही हैं कि जब पारस बिग बॉस में थे तब उनकी एक्स गर्लफ्रेंड आकांक्षा पुरी ने पारस को लेकर तमाम बातें शेयर की थी। जब वो बिग बॉस में आई थी तब उन्होंने सलमान खान के सामने भी ये कहा था कि ये प्लानिंग है, प्री प्लानिंग करके गए हैं पारस छाबड़ा शो के अंदर, जिससे कि शो में वो हाईलाइट भी रहे। ऐसे में सलमान खान ने जब कहा कि पारस यहाँ पर लड़कियों से दोस्ती करते हुए नजर आ रहे हैं, तो वहीं आकांक्षा ने कहा सब कुछ प्री प्लान्ड है, पारस ये सब कुछ शो में आगे बढ़ने के लिए कर रहा है। आपको ये भी बता दें कि आकांक्षा पुरी ने कई इंटरव्यूज़ में पारस को लेकर बातें भी कही कि पारस को वो हमेशा ही सपोर्ट करती आई हैं, वो उनसे बहुत प्यार करती हैं, तो वहीं शो में अपनी बनाई हुई स्ट्रेटजी को लेकर अंदर गए हैं। देखा जाए तो यहाँ पर आकांक्षा को लेकर तमाम ऐसी बातें सामने आई, तो वहीं दूसरी ओर हाल ही में पारस ने अपनी इंटरव्यू में कहा कि हमने इतनी सारी अगर स्ट्रेटजी बनाई है तो फिर अगर ऐसा ही था फिर भड़की क्यों, अगर सपोर्ट करती हैं तो ऐसी बातें क्यों कह रही हैं इंटरव्यूज़ में। दोस्तों, ये तो बात हुई इन दोनों की रिलेशनशिप को लेकर, लेकिन अगर यहाँ पर बात की जाए पारस छाबड़ा के शो को लेकर तो हाल ही में खबर आई है कि आकांक्षा पुरी जल्द ही पारस के शो में एंट्री ले सकती हैं। जी हाँ, रिपोर्ट्स के मुताबिक सामने आया है कि शो में होगी आकांक्षा पुरी की एंट्री। अगर आकांक्षा इस शो में आती हैं तो शो की टीआरपी भी हाई होगी, तो साथ ही साथ यहां पर आपको हाई वोल्टेज ड्रामा भी देखने को मिलेगा। आपको ये तो पता ही है कि पारस और आकांक्षा का रिश्ता टूट चुका है। जी हाँ, ब्रेकअप हो चुका है और ब्रेकअप के बाद यदि शो में आती हैं पारस की एक्स गर्लफ्रेंड आकांक्षा तो वाकई में शो दमदार टीआरपी पर पहुंच जाएगा और इस शो को काफ़ी पसंद भी किया जाएगा। ऐसे में खबरों के मुताबिक यही कहा जा रहा है कि पारस की गर्लफ्रेंड आकांक्षा जल्द ही यहां पर एंट्री ले सकती हैं।
हालांकि आपको ये भी बता दें कि इस शो में जिस तरीके से स्वयंवर के लिए लड़कियां आई हैं, तो वहीं जब आकांक्षा इस शो में पहुंचेंगी तो आप सभी को काफ़ी मसाला देखने को भी मिलेगा। देखते हैं कि आखिरकार यहाँ पर akanksha puri शो में कब एंट्री ले सकती हैं।
सो फ्रेंड्स, आपने देखा यहाँ पर कि अब जल्द ही हो सकती है पारस के इस शो में आकांक्षा पुरी की एंट्री। जी हाँ, शो मुझसे शादी करोगी लगातार सुर्खियों में बना हुआ है, तो वहीं फैंस की डिमांड ये भी थी कि ये शो बंद कर दिया जाए। आपको बता दें कि शहनाज गिल को लेकर ये शो पसंद नहीं किया जा रहा था। बता दें कि यहाँ पर फैंस चाहते हैं कि शहनाज के साथ यहाँ पर नजर आए सिद्धार्थ शुक्ला, लेकिन यहाँ पर कुछ और ही दिखाया जा रहा है। लेकिन शायद अब जल्द ही इस शो में ट्विस्ट आ सकता है। खबरों के मुताबिक यही कहा जा रहा है कि जल्द ही शो में एंट्री ले सकती हैं आकांक्षा पुरी। तो देखते हैं दर्शकों की आखिरकार आगे क्या होता है। तब तक के लिए आप देखते रहिए next9news और हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।